हलो एवरीवन वेलकम टू स्टार आईक्यू स्टार आईक्यू के वीडियो प्लाटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है 28 मई 2023 के हर्याना करेंट अफेर इस पर्टिकुलर वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं आईए सेशन के सुरुवात करते हैं आप सभी को रादे रादे प्यारे दोस्तों आज के इस इपॉर्टन सेशन के सुरुवात करें उससे पहले आपको कल जो सवाल दिया था उसका सही जवाब क्या होगा मिमलिक्त में से कौन सी नदी समुद्र में अधिक्तम मात्रा में पानी ले जाती है अब यहाँ पे ना दो ऑप्शन जो है वो बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज आप लोगों को कर रहे थे एक तो था नील और एक थी अमेजन ये दो ऑप्शन है जिको नील दुनिया के सबसे लंबी नदी है लेकिन अगर आप नदियों के सबसे चोड़ेपन की बात करते हैं तो वो है अमेजन तो ज़्यादा चोड़ाई है तो जहर सी बात है पानी भी ज़्यादा ही आएगा कॉमन सेंस है तो करके इस सवाल का ठीक जो अंसर है न बी वाला ऑप्शन ठीक था और सारे बच्चों ने अंसर नील पे दे रखा था इस करके मैं समझी गया था कि आप लोगों का कंफ्यूजन तो लाजमी आना ही आना है अमेजन नदी अंटलाटिक महासागर में अपने पानी को निर्वन करती है अमेजन बेसिन दुनिया में सबसे बड़ा जल निकासी बेसिन है ये अमेजन नदी दुनिया में दूसरी सबसे लंबी नदी है केवल नील नदी के बाद में और अमेरिका के सबसे लंबी और सबसे बड़ी नदी के रूप में भी जाना करते हैं इसको अमेजन नदी पेरू के एंडीज प्रवत से निकलती है पेरू, बॉलिविया, वेनिज्वेला, कॉलंबिया, इक्वाडोर, ब्राजील इन देसों से होके बहती है ये और अमेजन नदी के ऊपर पूरी चुड़ाई में जो हैना कोई पुल भी नहीं है ठीक है क्योंकि चुड़ाई बहुत जादा है इसकी अमेजन नदी का अधिकांस इसा ब्राजील से होके ही बहता है तो हिसाब से आप तो कोछ चीज़े समझ में आ गई होगी और अब आप कभी कंफ्यूज में नहीं होगे ठीक है आईए आज का पहला करेंट फिर पढ़ाते हैं आपको कि हाली में कौन सी युनिवस्टी की महिला कबड़ी टीम में खेलो यंडिया चेंपियन बनी है तो महिला कबड़ी टीम खेलो इंडिया चेंपियन बनी है जो कि कुरुचेत्र की टीम है आप शे नमबर A इस सवाल खाब बिलकुल ठीक रहेगा खेलो latter उन्यक्षा की टीम है यद्दि इस उनिवस्टी सिम्ला को 32 से हराया और कुछेतर के 120 खिलाडियों ने इसमें क्वालिफाई किया है तो खेलो इंडिया यूत गेम नहीं यह खेलो इंडिया उनिवस्टी गेम है इस बार यह कहां पर हो रहे हैं यूपी में हो रहे हैं और इसमें कुर्चेतर युनिवस्टी के 120 खिलाडियों ने क्वालिफाई किया है और इसमें से कुर्चेतर युनिवस्टी की कबड़ी टीम ने जीत के सिलसले को कायम करते खेलो इंडिया युनिवस्टी टीम 2022-23 में गोल्ड मेडल जीता है और युनिवस्टी का नाम तक है टॉप पिकी आई है इस युनिवस्टी के वीसी कोन है प्रोफेसर सोमनात सचदेवा अच्छा इस युनिवस्टी के वीसी है ना यह बहुत इपॉर्टन्ट है क्यों इपॉर्टन्ट है सर क्योंकि आपको पता होगा दुनिया की पहली आयूस युनिवस्टी वो भी कुर्चितर के अंदर बनने वाली है अगर आपको याद होगा तो वैसे ही युनिवस्टी जो ना एक्ट 2017 के ताय 2018 में सैटप हो गई है और 500 एकड में हालांकि इसका काम अभी भी जारी है इसका बजट पहले 100 करोड रुपे था और बढ़ा के 200 करोड कर दिया और इसके वी सी का नाम जो है ना हो SN सचदेवा ही है और इसके अलावा इस युनिवस्टी के खेल विभाग के निदेशय का डॉक्टर राजेस सोबती ये भी बात आप लोग याद कर ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला किस्टन आपके लिए है कि हाली में हर्याना के किस जिले में सेल्फ हेल्प ग्रूप के उत्पादों की बिक्री के लिए सेंटर बनेंगे सेल्प हेल्प ग्रूप प्रोडक्ट के को बेचने के लिए हर्याना के अंदर जो ना ये से इंटर बनेंगे कुरुचेत्रा के अंदर आप्चिन नमर बी इस सवाल का बिल्कुल ठीक है ये पाइलेट प्रोजेक्ट सफल अगर रहा है तो कुरुचेत्र में स्टोर बनाने की सिंख्या को बढ़ाया जाएगा दिरे दिरे फिर पूरे हर्याना के अंदर भी इसको बढ़ इसमें सवदेशी हुत्पादों को बढ़ावा देने के लिए सेल्प हेल्प ग्रुप की कड़ी को मजबूत करने के लिए कुरुचेत्र जिले के अंदर दस स्टोर बनाने का निरिने लिया गया है सरकार के दवरा दस ग्रुप को लेके एक स्टोर बनाया जाएगा ठीक है दस ग्रुप का मतलब क्या है सर जैसे माल लेते हैं कि एक ग्रुप है जिसका कुछ प्रोड़क्ट बनाते हैं सहद से रिलेटेड कोई प्रोड़क्ट बनाता है सेल्प हेल्प है यह अपने आप ही 10-15-20 लोगों को एक छोटा सा इंडस्ट्री लगा रखा है जिसको ग्राम पर समान बेचा जाएगा और यह पाइलेट प्रोड़क्ट के रूप में काम करेगा याद रखना पाइलेट प्रोड़क्ट का मतलब है यहां पर यह एक डेमो टाइप का होगा अगर यह सक्सस रहता है तो इन फ्यूचर के लिए बहुत ही मतलब इसको महतवाकांशी प्रो पुचेतर के 127 गाओं में अल्रेड़ी अभी काम कर भी रहे हैं यह ठीक है सो इपॉटेंट है यह दस सेल्प हेल्प ग्रुप को लेके एक स्टोर बनाया जाएगा ताकि एक साथ सो सेल्प हेल्प ग्रुप इस योजना के साथ जुड़ सके इस स्टोर का सरूप क्या होगा इसका फैसला परसासनिक अधिकारियों को ही लेना होगा कि कैसे टोटल हैस में वीटा और हैफड है इनको भी जोड़ा जाएगा इनके प्रोड़क्ट भी एक्चुली एड़ किये जाएंगे और इसके अलावा जो है यहां पर एक बात और इपॉर्टेंट है कि सेल्प हेल् को जीङए श्ल्प हेल्प को इतने पैसे दिये जाएंगे बाकि इसके और क्या-क्या चीजेस में अपडेट होगी अभी वो जब यह लॉंच यौग तब आपको बताया जाएगा ठीक है अच्छा बात अब पक्रुचेत्र की कर रहे हैं तो यह तो हम करी सकते है कुरुचे vier से जो विधायक है उनका नाम आप याद रखना सुभासुधा ठ्र है अच्छा अगर आपसे पूछा जाए कं तो रिजव सीट है इहां से यहां से राम सब्सक्रों पहवा है जिँ जिते हैं ठीक है सर्दार संदीट सेंग ऑक हार्याना के पूर्व खेल मंत्री है वर्तमान में इनके पास प्रिंटिंग डिपार्ट्मेंट है सुधंध्र प्रभार के मंत्री है हैं मुख्य मंत्री जी सौंप दिया एक लाड़वा है अगर आपको पता हो तो लाड़वा से विदाय को है लाडवा से विदाय का मेवा सिंग इनका भी नाम आप लोग जुरूर याद रखना ठीक है अच्छा इसके अलावा आप लोग जो है न क्या याद कर सकते हो कुरुचेतर से कुरुचेतर में जो सबसे इपॉर्टन बात मुझे लगती है वो है यहाँ पे के यू के यू के दोक्टर राजिंदर परसाद जी भारत के जो पहले राश्ट्रपती थे उन्होंने इसका उद्गाटन किया था और इसके सुरुवात कौन से डिपार्टमेंट से हुई थी अगर आप से पूछ लिया जाए तो इसके सुरुवात स्टार्टिंग में जो है वो संस्कृत वि टेकनोलोजी है और यह एनाइटी कब सेट अप हुई थी कभी आप से अगर पूछ लिया जाए तो एनाइटी 1963 के अंदर एक इंजिनिरिंग कॉलिज के रूप में सेट अप हुई थी वैसे और इसको एनाइटी का दर्जा तो मिला था 2008 के अंदर यह बात भी आप तो याद अचा बिला मंदी जो है ना किस सम्बंदीत है यह जुगल की तूर बढ़ा जी से सम्भंदीत है इस मंदीर में गीता जी के स्लो ano लिके वे इसलिए इश़ांट है था था हाली की अगर बात की जाए तो यहां पे गीता मौत्सव हुआ था आपको याद होगा अचा गीता मौत्सव कब से कब तक हुआ था गीता मौत्सव हुआ था 19 नुमंबर से लेके चार दिसंबर के बीच में हुआ था यह 2022 के अंदर हुआ था इसी मुक्य अतिती हमारे भारत की रास्टर पती जी आई थी वो भी आपको याद होगा अचा इसका थीम नेशन कौन सा था इस पार इसका थीम नेशन इस पार इसका MP था और इसके अलावा जो हना अगर बात लेकिन सबसे लेटेस्ट की बात अगर की जाए तो 2022 का हुआ था कनेड़ा के अंदर हुआ था ओटावा के अंदर और अभी रिसेंटली 2023 का हुआ है ऑस्ट्रेलिया के कैंबरा के अंदर हुआ है और यह कब हुआ है वो भी मैं आपको बता देता हूं तारीक भी मुझे अगर अनिल विज्जी के मुख्य अतिती बने थे उस टाइम पे ठीक है तो चलो सर तो यह बात है आपको कुरुच हित्र की है इतनी सारी याद रहने चाहिए राश्ट्रिय पसूदन मिशन के तैत उध्धम लाने लगाने पर कितने प्रतिसत की सबसेड़ी मिलेगी अंडर राश्ट्रिय पसूदन मिशन के तैत नया उध्धम लगाने पर 50% की सबसेड़ी मिलेगी और इसके लिए अधिक्तम सीमा 10 लाग रुपे से 50 लाग रुपे तक है यह सबसेड़ी मुर्गी पालन भीड और बकरी पालन सूर पालन और 4 उध्धम के लिए बेसिकली दी जाए तो राश्ट्रिय पसूदन मिशन के तहत आपके पेपर में पूछ सकता है किस मिशन के तहत यह ऐसा होनी जा रहा है तो आपको राश्ट्रिय पसूदन मिशन याद रखना है और हर्याना पसूदन विकास बोर्ड की तरफ से जो ना कोई नई फैक्ट्री लगाता है नई इ सबसिडी देगी कई सो रुपे लगते हैं तो 50 रुपे बिच के बीच के 50 लाग तक ही हो सकता इससे जदाए नहीं करोड़ का बिजनस तो कर दो तो ऐसा नहीं इनके अंडर ही इनको बैसिकली ये वाला काम जो है न दिया जा सकता है सबसीटी दी जا सकेगी हर्याना के काउयमब टूर में हुई आई जी यू एमेचोर गॉल्फ पpowerतिव गिता में किस जिले के रोहित नर्वाल ने गोल्ड मैडल जीता है सोरी तमिल नाडू का कौयंबर टूर है हरियाना का नहीं तमिल नाडू के कौयंबर टूर में हुई है आई जी यू एमेचोर गोल्ड परतियोगिता के अंदर उसमें रोहित नर्वाल जो है यह मैडल जीते हैं इनका तो खेर आप से पूछा जिला कौन सा है इनका जिला हरियाना का करनाल तो इस सवाल का आप्शन नमबर डी जो है वो बिल्कुल ठीक रहेगा यह बात आप लोग याद रखेगा ठीक है ना डी आप्शन इस कुस्टन का पर्टिकुलर का ठीक है नर्करनाल अच्छा यह तो बात ठीक है करनाल के अंदर जीता है एमेच्योर गॉल्फ अपरत्यो गी था वहाँ पे जीता है रहीत नर्वाल ने गोल्ड मेडल जीता है पर इस गिम में गोल्ड मेडल जीता है ठीक है तो बात ठीक है पर करनाल के इसठापना कब हुए थी जब अंदर भर्याना बना था भी मतलब जादा खुशी तो क्या लेकिन का मनोहरलाल का थे हैं। दूसरी सीट इंदरी है यहां से रामकुमार और तीसरी सीट अगर आप से पूछ लिए जाए असंध टिग न संध से कौन जीतेवे हैं संशेरजी किया जी जी गोगी है, वैसे तो पूरा नायमन का, इसके अलाबा घरोंडा भी एक सीट है, यहां पर ठीक है, घरोंडा से जीते वे हैं हरविंदर, हरविंदर सिंकल्यान है, एक सीट है निल्लो खेडी, निल्लो खेडी तो आप लोगों को पता होगा, कि यह सीट आरक्षिश सीट है निलोगरी हें निलोगेडी से जी उए धरंपाल गोंदर तहोट भी आप लोग याद रहत रखना इसके अलावा अगर आपसे यह पोछ सक्लिया जाए कि हमारा यह कर्नाल जीला है यह किसके लिए जादा धाश् से Super एक तो यहां पर NDRI है आपको पता होगा, NDRI क्या है, National Dairy Research Institute है यह, इसकी स्थापना पैसे 1923 में हुई थी, पर Bangalore में हुई थी, बाद में Imperial Animal Hospitalary Dairy Research Institute बना था यह, और Imperial College की रूप में 1936 के अंदर जो है इसकी proper स्थापना हुई थी, 1923 से 1936 आ गया, उसके बाद में 1955 के अंद लेकर आये थे, ठीक है, तो आप में ली NDRI की अर्याना में तो स्थापना अगर आप से कोई पूछे ना, तो आपको जवाब 1955 ही देना है, ठीक है, एक तो बात यह important हुई, अचा, NDRI का एक current फिर मुझे बड़ा important याद है, हर्याना के अंदर कहो, या देश के अंदरी कहो ठीक है ना, basically IVF technology से भहस्तियार करने के मामले में NDRI नमबर वन है, ठीक है ना, इनवर्टो फर्टिलाजीशन से भहस्तियार करने में नमबर वन है ये, इसके अलावा जो है ना, NDRI एक युनिवस्टी भी है, आपको पता होगा, और NDRI युनिवस्टी का दरजा इसको मिल इसके अलावा जो है एक वीट रिसर्च सेंटर का मतलब क्या है कि गहुँ अनुसंदान के इंदर है, ये भी करनाल के इंदर पढ़ता है, 19 और इसके स्थापना जो है वीट रिसर्च सेंटर की हुई थी, 19-78 है, ठीक है एक पर फिर पी चेक कर ले ना, इसको हो सकता है, मैं भूल जाओं कई, ठीक है, चलो, इतनी सारी बाते आपको लोग याद कर सकते हो, अच्छे गन्ना परजनन के इंदर भी याद कर सकते हैं, तो यह सब चीजे आपको याद रखनी हैं, बाकि करनाल के मेले बड़े फेमस है, जैसे मैं आपको अगर वर्बली बताने ही कोशिस करूँ तो बाबा सिमरंदास का मेला, पांडू का मेला है, एक देवी का मेला है, और छडियों का मेला बड़ा फेमस है, गोगा पीर का मेल भी यहां का परसिद मेला है, ठीक है ना, अरियाना का बलकि मेलो का गाउं भी करनाल के अंदर ही है, जिसको सालवन करनाल का एक ऐसा गाउं है, जिसको मेलो का गाउं कहा जाता है, अरियाना के अंदर, ठीक है, तो चलिए, यह वाला पॉइंट तो आपको को इतना याद रह रहे हो ताइम पे नहीं मिल रहे हैं मैं आपकी बात से 100% सहमत हो मेरे बच्चा मेरे लाल लेकिन क्या करें आपके सर्जी थोड़े से वेस्ट है बहुत ही कोसिस है कि आप लोगों के करेंट जल्दी सुचरू रूप से हो जाए थोड़ा सा माफ करिएगा मैं सोरी बोल रहा अपने हरियाना में गाना ना बस वही वाली बात है चलो और हाँ सीटी मेंस के बैच पे 31 मई तक जो है न वो थोड़ी डिसकाउंट चल रहा है 31% कबल के डिसकाउंट चल रहा है तो आप उस बैच को ले सकते हैं और आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशकबरी मेरे तरफ से आएगी वो ये वो आपको कल की वीडियो में बताऊंगा चलो एक बड़िया से कुछ कबरी हो सकती है ठीक है फिलाल के लिए आपके लिए तो यही एक बड़ी सा डिसकाउंट है तो आप इसको ले सकते हैं कोई दिक्कत नहीं है ठीक है शुकरिया और रादे राद झाल झाल